Namaskar दोस्तों, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं Amanat Knowledge. दोस्तों, आज हम जानकारी प्राप्त करेंगे कि nakal kya hota hai। तो दोस्तों, इसको जानेंगे और जानने से पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। चलिए आगे जानकारी प्राप्त करते हैं। तो दोस्तों, nakal kya hai उसको समझते हैं। तो nakal की अगर बात करें तो शॉर्ट फॉर्म में ये आप समझ सकते हैं, जैसे कि किसी पेपर का फोटो स्टेट या जेरोक्स, तो इस तरह से इसको nakal कहते हैं। अब हम डिटेल्स में थोड़ा चलते हैं इस nakal के विषय में, ठीक है। मान लीजिए कि आपका कोई जमीन है, खतियानी जमीन है, ठीक है, और उस खतियान का जो है सो निकालने के लिए, यानी उस खतियान को निर्गत करने के लिए जिला समाहरणालय में जाते हैं आप, और वहां पर जो है जो अभिलेखागार होता है, ठीक है, उसे nakalkhana भी कहा जाता है, ठीक है। तो nakalkhana इसलिए कहा जाता है कि आप जब अपने खतियान का जो डिटेल्स देखते हैं वहां जाके, उसके बाद वहां से आपको उसका nakal लेना होता है, ठीक है। लेकिन nakal में क्या होता है इस बात को समझेंगे। तो nakal तो ले लेते हैं, लेकिन उसके साथ ही साथ जो है कुछ प्रूफ भी मिलता है हमें, ठीक है। कहने का मतलब है कि जब वहां से हम nakal निर्गत करते हैं, nakal निर्गत होता है, तो वो nakal जो हमें मिलता है वो सेटिस्फाइड Copy मिलता है। कहने का मतलब मतलब है एक सादा पेपर जो एक नॉर्मल पेपर जो होता है, जेरोक्स जैसे कहते हैं, ठीक है, तो खतियान का जेरोक्स बनता है, ठीक है। उसके बाद उस पे उस ऑफिस का साइन मुहर जब लग जाता है तो वो जो है सेटिस्फाइड Copy हो जाता है, ठीक है। हालांकि खतियान का nakal ही हमें दिया जाता है, लेकिन वो जो है सेटिस्फाइड Copy मिलता है, ठीक है। तो साधारण सी भाषा में अगर nakal की बात करें तो मान लीजिए कि हम थाना में जाएं, आप पुलिस थाना जो होता है वहां जाएं या फिर कोर्ट कचहरी जाएं, तो वहां पर nakal की बात कहा जाता है कि आप जो है डायरेक्ट किसी भी पेपर का जेरोक्स आपको मिलता है, वो एक nakal है। लेकिन nakal में जो आप जमीन का कागजात का nakal कहीं से निर्गत करते हैं तो वहां पर nakal तो आपको मिलता ही है, ठीक है। उसके साथ ही साथ वो जो nakal होता है वो सेटिस्फाइड हो जाता है, प्रूव होके आपको मिलता है, ठीक है। तो दोस्तों, आप समझ गए होंगे कि nakal kya hai और nakal का जो है जमीन से कागजात, जमीन के कागजात संबंधित आ, क्या मतलब होता है nakal का, तो उसको आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा, thanks.